मिट्टी के खालिक को होन है? Who is the creator of earth? और इसके बारे में पूछा किस से जाए? और मिट्टी खोद बता दे? दुनिया के इंसानों से भी ना पूछा जाए? और वो ही मिट्टी के creator जो है, मिट्टी के जरीए कपना control दिखा के बता रहा हो कि वो मिट्टी का creator है. क्योंकि मिट्टी जो है, वो क्या है nature? और जो मिट्टी की nature को control करेगा, वो क्या करेगा? कवानी ने फितरत को बदल सकता है. ठीक हो गया? क्योंकि अगर उसने मिट्टी को create किया है, तो फिर वो मिट्टी के अंदर जो कानून है, उसको तबदिल करेगा और उसको तबदिल करके दिखाएगा अपने control को और अपनी power को तो पता लगेगा कि हाँ वो control दिखा रहा है और अगर वो ही हो और कोई और ना हो तो पता लगेगा definitely वो ही दिखा रहा है अगर उस जैसा से अगर आप पूछते हैं किसी कौन है क्रेटर उफ मिट्टी तो बहुत सारे दुनिया के जो मजभब के इंसाने वो सब बताएंगे क्या बताएंगे इसाई के जिजिस हिंदू केंगे के राम कृष्णा वगरा मुसल्मान केंगे अल्ला बुदिस केंगे कुछ और एनर्जी वाले केंगे ऑनर्जी फैसला दो नहीं होगा ना लहाब लाएज ये बात के लिए रहे कि अगर दुनिया के इनसानों से पूछा जाएगा कि वो फैसला करें कि मिट्टी जो है मिट्टी इसका रिजिएर कोन है ल्द्टी के इस सबढम क्या हो जाएगी अगर वु किताबं किताबों की तरह जातें क्योंक्के वो किताबों को को खुलेंगे Scout किताबों के रिफरेंस ने पढ़आ कितां में पड़़ो मोड़ःतिक को ऊस्से तो फैसला कैसे कीजां। नहीं को फैसला किससे लुगा करना किशेवी नगारा है बहत although ? जैसे जुबानी दर теперь इंग फिदप दाव में तो अब मिट्टी का क्रीयेटर मिट्टीसे क्या किर रहा है moi को पता देता हँ की मिट्टी का जो क्रीयेटर इस ने इसी मिट्टी इसे इनसान को मनाया मिट्टी में इसान को लोटाया यह तो आप यह तो मानते हो ना, Ground Fact, इस reality को तो मानते हो यह इसको भी आपने मानते है, जैसे सूरज निकलता है, सूरज को अपनी आखों से देखते हो, और जानते हो, scientific rule है, उसूल है, तो अगर, scientific उसूल यह है, कि इनसान जब मर जाता है, तो उसकी लाज शडगल जाती है, और मिट्टी में मिल जाती है, यह मानते हो यह यह भी नहीं मानते है, मानते हो ना, चलो, अकल की बात मानते हो तो आप इतना तो इस पे तो पॉइंट पर हो गया, तो, और इसमें मैं इस बात को समझने हो और मानने के लिए आपको किसी साइंस के फार्मूलों को खुलने की जरूद नही यह common ground facts है कि सूरज निकलता है और जब इनसान मर जाता है तो उसकी लाज से बदबुआना शुरू आती है और वो सड़ जलना शुरू आती है मिट्टी में मिल जाती है यह चोटे बच्चे भी समझते हैं जो अकल यूज कर सकते हैं सिर्फ अकल common sense की दरुवत है और देहाती यह वो भी जानता भाई यहां भी लाज सड़ आती है तो इतना समझ में आगे आपको आगे बात करता है बिल्कुल इसी तरीके से अगर सूरज हो अगर सूरज मशिर्क के बजा मगरिब से निकल जाए तो आप क्या का हो गए हो सकता है नहीं हो सकता मेरे एक सवाल है कि ऐसा तो आप कोगे ना मुम्किन है लेकिन अगर सूरज मशिर्क के मज़ें मगरिब से निकल जाए और मगरिब से उसको निकालने वाला खुद यह बता भी दे दिखा भी दे कि वहां भी वही अकेला है जो निकाल रहा है तो फिर तो आप मानोंगे ना कि वो निकाल रहा है उसक मिट्टी में एक कानून सेट किया कि इनसान मिट्टी में जब दफन हो जाए यह पढ़ा हो तुम सडगल के वह डिकंपोजीशन के साथ वह वापस वापस अंदर बन यानि मिट्टी से निकला इनसान अब इसका में बताऊंगा भी आपको मिट्टी से एक इनसान जनरेट होकर निकला खड़ा होके जीता जाकता इनसान बनी गया ठीक है मिट्टी से तयार किया गया और वह खड़ा हुआ और मरने के बाद वापस मिट्टी के अंदर मिलके बराबर हो गया अब अब अगर को इसको इमेजन करें कोई हॉलिवुट की मूवी को के एक इनसान जैसे पानी क का कत्रा है और वह एकदम रूब इनसानी शकल इखतियार कर लेता है और फिर वापस रिवर्स करें अगर आप रिवर्स करें वीडियो तो वह आपस नीचे सला गया जमीन में बराबर हो गया यह पानी में बराबर हो गया वह देखा होगा आपने कुछ सुपर हीरोस वह ड्रॉप से एकदम कत्रे जमा हुआ और उसका उसने एक शेप इखतियार कर ली और फिर वह वापस डिकम खतम हो गया इसी तरह मिट्टी के खालेग ने मिट्टी से एक चीज़ को जिनरेट किया क्रियेट किया मतब बिसाल दे रहो और वह इनसान के रूप में उसको जाना था और मिट्टी में ही चलागी है वापस यह अगर आप समझे तो एक इमेजन करें तो जितने भी जमीन पे इनसान चल फिर रहे हैं यह मिट्टी से जनरेड हुआ है आप यह नहीं कि वह इस्पम वाली बात पर में वह अलग चीज़ है लेकिन मैं कुछ और बात करना जो आपको क्रियेडर उफ मिट्टी से बताना चाहता हूं इस पर मारी चीज एक डिफरेंट चीज है ठीक है मैं ओरिजन की बात कर रहा हूं ओरिजन जो औरिजनल स्टार्टिंग है उसकी तो उस सेंस पे यह सब मिट्टी से निकल रहे हैं और मिट्टी में वापस जा रहे और अब जाना तो आपको समझ में आता है जा रहे हैं अब मिट्टी का खाली क्या कर रहा है कि कंट्रोल वह यह दिखा रहा है मिट्टी से जो लोग मिट्टी में दफना देते हैं और छोड़ देते हैं वो मिट्टी में मपस धिकंपोज होके प्रोसेस में खतम हो जाते हैं लेकिन क्रियेटर ने ये किया है कि उस प्रोसेस को अपने मख्सूस बंदों पर अपने मख्सूस पेरोकारों पर अपने मख्सूस अन लोगों को जो उस क्रियेटर को मानते उनके जिसम पर उस प्रोसेस को स्टॉप कर दिया प्रिवेंट किया है रोका हुआ है और वो प्रोस इस्तवाल हुए, बगएर कोई मसाले इस्तवाल हुए, बगएर किसी इसम की इसानी मुदाखलत के, जब वो छोड़ दिया जाता है, खुआ वो जमीन के उपार हो, जैसे खुदाओं के नाम पे लड़ाईयां होती हैं, जंगे होती हैं, तो वहां इसान मारे जाते हैं, कतल हो कोई शहीत हो जाते हैं, जैसे मधाइब में रोता हैं के शहीत होगए है, तो चाहे उनके जिसम जमीन पर डदेंगे हों, चाहे उनके व को मदो जमीन udhira हों, उनके जिसम निसम वैसे के वैसे रहते हैं, जैसे कि कोई सो रहा है, सोने समुनाद वैसे ही, हलाके वो जिस्मानी तोर पर खापी नहीं रहे, हलाके वो जिस्मानी तोर पर चल फिल नहीं रहे, हलाके उनके इंदर जिस्मानी तोर पर सांस नहीं बहाल, लेकिन इंसाने जिस्म बरकरार, उसके अ तोता हुआ इन्सान है। भूल भूमकिन में बना दिया इसका मतलब वह तो छिड़ता है और और भूत कर नहीं सकता है improved झाल का इंसान नहीं हो नहीं निम्राटल, नहीं पेषिखे हैं, बहुत सकता ही। एक हम नहीं को रूम सकता है। κα्पुछेफले। और मिवन्क Chili शुूरूंति कि ए अगर आप पोशें किसे हिंदों से कि आ तुम चैनल माभूत जिनको तुम माभूत करतयों कि हो वोسم मिल जा है तो कि म्ग्रिभ से सुरज निकाल सकतते हूं नहीं काल सकते यही हार्वं हिंदों का है यही आल यहूदियों का है यही आल तमाम गर मुसलिमों का है लेकिन यह आल मुसल्मानों का नियां क्योंके मुसल्मानों में तो एक मुसलिम मौजुद है जो सुरच को भी इस 21 सत्री की thigh reality है और वो भी सिर्फ एग रिय दिन का है हैं विराने में जघर में जंग में हैं अधर के अंदर हैं उन वो अपने ताकत से अपने कुम से उस ने उस डिकंपोजेशन कर प्रोसिस को उन पर सस्पेंट किया हो थो भूर्ट री कंपोज नहीं होते आप ये सब बनावटी करके अपनी मुदाखलत करते हैं और जब के मैं जो बात बता रहा हूँ आपको वो डिफरेंट वो सिर्फ दीन इसलाम के अंदर सिर्फ नेक मुसल्मानों के साथ हो रहा है और जितने भी बुरे मुसल्माने उनके साथ ऐसा नहीं होता और जितने भी इसलाम के नाम पर बहुत से मख़ब बनाए गए हैं इसलाम के मुकाबले पर जैसे के शिया मख़ब बनाए गिया है कादियानी मख़ब बनाए गिया है इस इस टाइप के जितने भी मख़ब हैं जैसे कि इस तरह का मधद्ट जो हदीसों का इंकार करता है तो ये लिए टाइप की जो गूरूप्स बनेवे हैं रिलिजियस गूरूप्स बनेवे हैं मधद्ट बनाओ इए इसलाम की तक्कर पे इसलाम के खलाफ लेकिन वह कहते हैं खुद को कि वह मुसलमान है जैसे कि शिया खुद को कहते हैं शिया मुस्लिम, कादियानी खुद को कहते हैं कादियानी मुस्लिम, यानि कादियानी मुस्लिम, तो यह इस तरह कहने से मुस्लिम नहीं हुआ है, बलके वो जो क्रियेटर ओफ मिट्टी है, उसने मिट्टी को हुकम दिया हुआ है, और सेम लिए जब लॉफ नेचर के तहट आपको यह पता लागरा है कि इसी जमीन के ओपर एक फेक्ट ग्राउंड रियालिटी है, मैं ग्राउंड रियालिटी इसलिए जिस तरह सूरज का निकलना एक फेक्ट है, तो निकलता इसी तरह जमीन के अंदर नेक मुसल्मानों का ना सर्ड ना करना, बलके तरह ताजा मेफूद रहना, सलामत रहना, खोन भी तरह ताजा रहना, एक फेक्ट है, ग्राउंड रियालिटी है, जिस पर प्रैक्टिकल सुबूत शवाइद मैं मुहमद शिया ने चैनल पर पेश कर चुका, अल्ला के फदल से, छुबूत शवाइद, सु सुरज को निकलते हुए देखा और जुटा दिया क्योंकि मैं आपको बता रहों सुरज निकलता है अब आपका काम है अगर आप घार में रहते जाएंके बाहर निकल के देख लिए सुरज है यह नहीं और तस्दिक कर लें कि खबर जूटी है यह सची है अगर आपने कभी नह सुना तो जो मैंने आपको बता है उस पर सुपूत शवाइद देख लें रिसर्च कर लें अपनी रिसर्च कर लें मेरी तो आपको बड़ी से कह रहा हूं कि दुनिया में किसी एक भी काफिर की लाश किसी एक भी मुर्तित की लाश बगहर केमिकल इस्तमाल हुए है तरो दा सुपूब तरोता रहना उस भाल नहीं पादा उता है जिसम चल ले आता है तो बाखी का बदबू तो आप दो दिन छोड़तो जमीन के ओपर लाश को किसी को बगहर केमिकल के नॉर्मल कंडिशन जो होती है तो बदबू आती है तो सज़ए एक कॉमन चीज है जो आम इनसां भी जानता है लहाद जो मैंने आपको बात बता दी के क्रिएटर कौन है उस क्रिएटर ने मिट्टी के अंदर डिकंपोज होने का प्रोसेश उसको रोक कर अपने नेक मुसल्मान पेरोकारों पर दिखा दिया कि वो क्रिएटर उस मिटी जो है वो सिर्फ आला कि असवा कोई भी ये काम नहीं कर पा रहा अल्ला के मुटाब बें पिरोकारों को इस तरह से मेहFUZ नहीं रखवा पा रहा अल्लों ने उन सबकी लाशों को सडाग गला दिया जो दूसरे माबूदों को पूजते थे, दूसरे माबूदों को खुदा मानते थे, दूसरे माबूदों को अल्ला के मुकाबले पर शरीक ठेहरा रहे थे, दूसरे माबूदों की अल्ला के मुकाबले पर पूजा कर रहे थे, दूसरे माबूदों की अल्ला के मुकाबले पर मघभ जैसे कादियान शीया इन समयाथ क्योंकि सब धैरate गलाता है अपनी हुकम से अपनी अब मिट्टी के अंदर में डिकमपोस नहीं तो परोका किश नहीं आपको कैसे पता लागा है क्योंकि किसी और के साथ नहीं हो रहा है, सिर्फ नेक मुसल्मानों के साथ हो रहा है, बुरे मुसल्मानों के साथ भी नहीं हो रहा है, इसका मतलब वो अल्ला ही कर रहा है, क्योंकि अल्ला नेक मुसल्मानों से राजी है, और ये अल्ला के हुकम से हो रहा है, क्योंकि नेक मुसल्मानों को मरने के बाद जन्दी हिजा मिलती है खाना पीना मिलता है रिस्क मिलता है और वो खुश है तो वो चुके जिन्दा है उनके रुखे जिन्दा है और रुखे जिन्दा है और रुखे तो सब की जिन्दा है काफिर की भी जिन्दा है तो वो उनकी जो रुखे जिन्दा उनको खाना पिना मिल रहा है सजा काफिरों को मिलती है मुंते तो उनको सजा मिलती है उसका असर उनके जिसम पर भी है वही फ्रोसेश Shaprow पिना मिलता हुनकर जिसम तक उनका असर नजर आता है वो ठीक ठा तक है यह आपको इंसानी आख से नजर नहीं आ रहा खापी रहें लेकिन जिस तरह एक अस्पदाल में मरीज को लिटा दिया जाए कोमे का मरीज और उसको इंसान अपने इल्म के मताबिक वसाइल हो जराई से घिज़ा फराम करता है जो नजर नहीं आ रहा होता कि वो जाहरी दोर प ये डॉक्टर के अपने इलम से बात कर रहा है क्योँ के एक लाग़ ने कलेम करदी ता को इसी धर व ereक क्लेम कर दिया था बता दीया था कुरान के अंदर कि जो अर्ल्दो कि ये मर जाते हैं झाला Men को वह जिंदा हैं पर तुम्य शहूर नहीं किस दून चाहिलों को शोर नह जो एत्रास करते हैं क्या ये मुड़दे है läh़कि свобод 독 किलर्दा कि मुड़दा नहीं है और प्रेक्टिकल जो मैंने आपको बदर बात बताई ये प्रेक्टिकल है जो इसलिए हो रही है क्योआँ है क्योंकि अल्ला है ने दावा किया हुआ और वो उस दावे को प्रैक्टिकल तोर पे सरंजाम दे रहा है अपनी दाकत से और मैं आपको अल्ला के फदल से मुस्लिम मैं यह आप एक्स्प्लेइन कर रहा है अच्छा अब बात होती है इसके अवाले से कि यह जो मैंने वाला जो पॉइंट था है यह इस्पम वाला और मि सबसे पहले इंसान की इपतदा कहीं तो जाके हुई है अगर आप एक सोचेंगे कि कोई मर्द पहले बनाता या और पहले बनी थी तो अगर आप इसके जिग-जग करते में पीछे जाएंगे तो यह मुर्गी और अंडे वाला सवाल बन जाएगा अब मुर्गी अंडे वाल इसी दर पहले मर्द बनाता या पहले अरद बनीदी अब घुमाएं इसको ये वही लूप बन जाएगा है जिस तरह लोगी चल दोए और इसको किसी ने बनाय तो इसको किसने किसने करते हैं वह एक पॉइंट पर आते हैं जहां पर konflikaj कि dev क्रिएटर से नी सुनेंगे, इस क्रिएटर ही बतायागा इस्टार्टिंग ही क्याती, क्योंकि आपने आखों से देखने हैं, इस शादी होती है, इस पं के अन्सान मन जाता है, बढ़ पेट में तो जाता है, उसके अंदर वो तखलीक हो रहा है, अगर कोई ज़िए पर मिट् के पेट में गया, और अरत से बच्चा निकल गया, तो भाई अगर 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 आप मानते हैं, जो पहली मखलूक थे इंसानों में वह औरत थी, अब और अगर पेट से कोई बना होगा तो बागी इनसान तखलीक होगा होगा ना बहुत सारे जमीन पर बन गए इतने सारे आ है अगर अगर मर्त भाट चानल है शादी के सिसे शादी इसने की थी, उत खागी चाहिए लिए वगार अगर था मर्त का होगा था पहलना जाए कि आप आए उसके मतले मर्त भणा बनाता है, यह था, पहले मर्त भुणा जा से bedeutet, एक है पहले बनाता है तो औरत कहां से आ गई और तो होगी निए अब आप फरस करने भए मर्दे इसका मादलब और नहीं थी तो फिर बच्चे कहां से आ गए और फिर इंसान कहां से आ गए इत्यों सारे कुछ बात समझ में आरी जो मैं कर रहा हूं तो वो जो लूप है यह लूप इसलिए जा रहा सबसे पहले उसने मिट्टी से मिट्टी से जो मैंने बताया ने हॉलिवूड फिल्म है जब को कि एक एक इक इक इनसान जनरेट हो के क्रीट जग खड़ा हो गया और फिर वापस निकंबोस हो के जमीन में चला गया तो मिट्टी से अल्ला ने आदम अले इसलाम को तैयार किय समझ में आई मेरी बात कुछ सबसे पहले इनसान अदम अले इसलाम और उनको तखलीक किया मिट्टी से अल्ला ने और उसके बाद उनके अंदर फूग दी अपनी रूह और फिर फरिश्टों को गुम दिया सजदा करो आपको यही मिलेगा पुरान में ऐसा ही है ने डिटेल कि मिट्टी से जनरेट हुआ एक इनसान तो ऑरिजन मिट्टी थी और मिट्टी में ही अब आदम अले इसलाम से लेकि आज तक और क्यामत तक जो भी पैदा हो रहा है इनसान वो जब मरता है जब आप छोड़े तो नेचरल वह वापस अपनी अपनी ऑरिजन में जाता है और अपर इसी औरिजन से फिर निकाला जाएगा जब आदम अले जाएगा जब आदम अले लेकिन तमाम इनसान फिर से जनरेट होंगे आप अजियूम करें इमेजिन करें फिल्मी सीन हो रहा है क्यामत एक मनज़र एक दुछारे कपरों के अंदर से सब मिट्टी जोड़ाई है इस पिल्मी सीन लग रहा है बाराल तो आदम अले इसलाम को सबसे पहले बनाए गया एक इनसान को फिर उस मर्द को बनाने के बाद अल्ला ने उस मर्द की पसली से औरत जनरेट की उस पसली से अब आप सोचिए कि पसली से औरत कैसे बन सकती है तो मैं आपको बताओ कि कभी कि घर में बीज लगाएं कभी घर में बीज लगाएं या फल फुरूट देगें चोटा से एक बीज होता है कि क्या होता है क्या हो उसके अंदर से क्या बन के नहीं कर जाता है किसी से फ़ल बन रहा है किसी से सबसी बन रहा है किसी से कुछ बन रहा है किसी से कुछ बन रहा ह हार taraf पानी छाइः हो हा हर एक मिटिज बहुंआ है पानी तो इसे एक मिट्रいき और पानी पानी के तो अलो जीव अलागाला किसम कि प्ल और अलागाला किसम की अजीव जीव चीज है इसलिए आपकी अगर अकल में नहीं आ रहा है कि वो पसली की हड़ी से औरत कैसे तयार हो गई तो जो मिट्टी से एक दम त्यार करके इंसान खड़ा कर सकता है वो पसली के जरीए एक औरत को भी जनरेट कर सकता है क्लियर हो गया चाहे आपकी अकल में नहीं लेकिन जो बात करो आप इसको समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाहरा हूँ औरत बना दी पसली से औरत जब बन गई तो फिर शादी हो गई अब शादी के बाद हुए उलाद जो हाबिल काबिल का किससा देरे इसलाम में बताए जाता है किस तरह वो चोड़ों में पैदाईश होती थी फिर उनकी शादी का एक सिस्टम था वहां से जनरेशन हुई लेकिन पहली स्टार्टिंग आदम अले इसलाम को मिट्टी से औरीजन और फिर पसली से उनकी अववा अले इसलाम और फिर इन दो की शादी मिया भी भी तो है ना और तवाम इंसानों के माबाप हैं वो और मेरे भी हैं और आपके भी हैं तवाम इंसान आज रत आदम अले इसलाम और हो अले इसलाम के उलाद हैं पड़ा होगा ना आपने आज आपको इस समझ में आ रहा होगा अल्ला के फदल से मैं उमीद करता हू किस तरह क्रेटर बता रहा है और किस के कॉंसेप्ट को बता रहे कि इसके ओरेजन पे जाती है, कैसे यह पुएंट होता है? logically ये आपको समझ में आएगा कि आज इसक quem we cricket बनता है एक को बेतों की बात नहीं बनती को जो जी अगर आप लूप में जाएं तो को इसका फैसल ही नहीं कर सकता है अगर आप दीन इस्लाम से हट निकल जाएं और आप इकार आप इंकार करेंगे और Creator ने खुद बता भी दिया, यह जब आप कहा, अपने कलाम से, कुरान जो अल्ला का कलाम है, और अब यह किस ने बताया, हजरत मुहम्मद ने, और वो कौन, वो जो अरब के दोर में थे, 14 साल पहले, अब उनको किस ने बता दी यह सारी information, मा के पेट के अंदर की information किस ने ब क्या क्या होता है, फिर वो निकलता है, Creator ने बताए, Creator कौन, अल्ला, क्या से बता दी तो बाद महीं आगे नो, गुम के, भाई की Creator अल्ला है, तो वो पॉइंट किया इस वीडियो का, आपने वो टाइडल को गोर नहीं किया, Creator of Mitty, जब Creator of Earth, तो जब Creator of Earth है, तो Creator कौन है, फै तो इसलिए आपको यह बात कह रहा हूँ कि मुझे तो पूरा हख है इस सब को कहने गा, अल्ला के वुजूत के अवाले से, घस्थ मुह आखिने के अवाले से, क्योंके अल्ला के वद्द से बतोर मुस्लिम मैं ने यह साबित कर दिया, हमेशा के लिए साबित कर दिया, तो फिर मुझे तो पूरा हक है मैं डग्य की चोट पर कह सकता हूं कुछ भी कहूं किसी तमाम बातिल अल्ला की सिवा तमाम बातिल खुदाओं के वाले से बिल्कुल सो फिसल कोई ही नहीं अल्ला के मुगाबले पर और कोई हज़त मुछम्मद स्वालियों के आकरी नभी होने हैं एक नएक मुस्लिम वो भी मिलेंगे जो अपने आपको काडिया नी हैं के हो बादल मख़भ पर है, ये कि कादिया पर शीया है। इसमना भी है। बहुत है तो इसम ए हे पिनाने है। क औरम शीया को आकिना मानते अंग् losers, मिर्जा घुन्हों के वितना है। उनको शीया जो हैं वो मुसल्मान नहीं मानते और जो मुसल्मान मानते पिर वो शीया नहीं होते यह मैं बता दू जो मानता है वो मुसलिम है शीया नहीं है और जो नहीं मानता है वो शीया है तो मैं बात कर रहा हूँ शीयों की शीया और कादिया नहीं यह दोनों बातल मजभ کو آخری نبی ماننا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام صحابہ کرام کو مسلمان ماننا ان کو کافر مشرق مرتب نہیں ماننا کسی بھی انگل میں کم سے کم اس سے آگے بات نہیں قرآن میں اور ویسے ساری چیزیں واضح ہیں کہ وہ ان کے صحابی ہیں ان کے ساتھی ہیں اور خصوصی طور پر خلفاء راشدین تو ان کے ساتھ ہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تو حضرت ابو بکر صدیق و حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وہ ان کی تتفین ہوئی بھی ہے ان کے ساتھ قریب اور ان کے بھی جسم مبارک جو ہے وہ بھی تر ہوتا ہوتا ہے ان کی قبروں میں تو بہرحال تو جو بات ہو رہی تھی وہ یہی تھی کہ جو لاشوں کے حوالے سے جو میں پوائنٹ کر رہا تھا تو کنکلوجن آپ سمجھ لیں اس بات کا کہ وہ جو کریٹر خالق اس نے جن کی لاشوں کو محفوظ رکھا وہ صرف نیک مسلم ہیں اور اس نے نیک مسلمانوں کی لاشوں سے یہ فیصلہ کر دیا اور دنیا والوں انسانوں کے لیے فیصلہ کروا دیا اور میں نے آپ کو اللہ کے فضل سے اکسپلین کر دیا تو اب جو بھی انسان اپنی اکل کو استعمال کرے گا صرف اکل اور کومن سینس کی ضرورتیں آپ کو کسی بڑی بڑی سائنس کی کتابوں کو کھلنے کی ضرورت بھی نہیں ہے بڑی بڑی تھیوریاں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے سائنس کے فارمولے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے جس طرح سورج نکلتا ہے صبح بس آپ کو دیکھنے کی ضرورتیں اور اسے اکسپٹ کرنے کی ضرورتیں کہ جس طرح سورج نکلتا ہے واقعی نکلتا ہے اور خبر سچی تھی آپ غار سے نکلیں اور دیکھ لیں اگر آپ نے کبھی نہیں سنا تھا تو اب سن لیا آپ نے اگر آپ نے کبھی سنا تھا لیکن آپ کو یقین نہیں تھا یا ریسرچ نہیں تھی تو آپ کر لیں کیونکہ میں تو آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس پوری روح زمین کے اوپر اس پوری روح زمین پر ایک بھی کافر ایسا نہیں ہے جو مجھے چیلنج کر سکے کسی بھی عدالت میں اور نیک مسلمانوں کی لاشوں کا تر و تازہ ہونے کے حوالے سے ان کو غلط ثابت کر سکے اپنے ثبوتوں کو لاکر کوئی بھی ایک کافر بھی ایسا نہیں کر سکتا کبھی بھی practical طور پر یہ چیلنج ہے مسلم من اف اسلام کا اللہ کے فضل سے اس لئے بتا رہا ہوں کہ جو بات میں نے بتائی creator of mitti creator یہ کوئی عام معمولی بات نہیں ہے یہ اللہ کا فضل ہے اسی کے فضل سے میں نے یہ آج explain کیا ہے جو بھی بات کہیے کچھ اور آپ اگر مسلم ہیں تو بہت welcome آپ کو کھلے گیا انشاءاللہ دماغ کھلا ہوگا اگر آپ غیر مسلم ہیں تو بھائی کلمہ پڑے ہو دین اسلام میں آ جائے تاکہ آپ بھی اپنے آپ کو موت کے بعد بچا سکیں decompose ہونے سے کوشش کریں نیک عمل کریں اور جب آپ کا انتقال ہوگا death ہوگی تو پھر اگر آپ اللہ آپ سے خوش ہوگا راضی ہوگا تو آپ کے جسم کو بھی بچا لے گا یہ رول ہے کانون ہے یہ اللہ کا کانون ہے کہ جو اللہ کی راہ میں مرتا ہے وہ زندہ ہے اور جو شیطان کی راہ میں مرتا ہے دو ہی راہ ہیں ایک تو اللہ کی یا شیطان کی جو شیطان کی راہ میں مرتا ہے وہ مرتا ہے تو جو اللہ کی راہ میں مرتا ہے ان کی ڈیڈ بوڈی بھی زندہ ہے اور جو شیطان کی راہ میں مرتا ہے इफके डेड़ बोडी मुडदा है और मुड़दा जिद आ डेड़ बोडी का डिटिस क्या है जो मैंने आपको बता धिया की वो डिकम्पोशुजिशन प्रॉसेस डिफॉल्ट है लाइटलू उसको कांट्रोल से अपने कांट्रोल से अपनीkus पावर अपनी ताकत से नेग Niger पर अपलाई नहीं होने दिया dep säga नहीं किया यानी कि